ॐ सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जयकारा शेरों वाली का, बोल साचे दरबार की जय। नमस्कार, सुस्वागतम, आभार। मैं Pandit nitin shastri आप सभी भक्तों का आज के एपिसोड पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और माता रानी की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। मेरे प्यारे दर्शकों, आज के इस एपिसोड में जो विषय हम आपके लिए लेकर के आए हैं, यह विषय आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि हम सभी अपने पूजा पाठ में, हम सभी अपने मांगलिक अनुष्ठान कार्यों में जाप जरूर करते हैं। जी हाँ, माला के द्वारा हम नियमित रूप पर कभी ना कभी किसी ना किसी मंत्र का जाप करते हैं, लेकिन माला जपते समय या जाप करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना बेहद आवश्यक होता है, कौन सी ऐसी गलतियां होती हैं जो माला जाप करते समय बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, आज मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप नियमित रूप से कोई मंत्र जाप कर रहे हैं या विशेष रूप से अगर किसी मंत्र को सिद्ध करने के लिए आप जाप कर रहे हैं, तो आपके लिए आज का यह एपिसोड बेहद आवश्यक होने वाला है, क्योंकि जो बातें आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप उन बातों का ध्यान रखते हैं, अगर आप इन नियमों का ध्यान रखते हैं, तो जो भी मंत्र, जो भी सिद्धि करने के लिए आप जाप कर रहे हैं, तुरंत प्रभाव से वह मंत्र सिद्ध होगा और उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। साथियों, जाप करते समय अगर हम गलतियां करते हैं तो उस जाप करने का कोई फायदा, कोई लाभ हमें नहीं मिलता और जिस मंत्र को सिद्ध करने के लिए हम जाप कर रहे हैं वह मंत्र भी सिद्ध नहीं होता। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके किए जाने वाले मंत्र जाप का पूर्ण फल आपको मिले, जिस मंत्र की सिद्धि के लिए आप जाप कर रहे हैं, अगर आप चाहते हैं उसमें आपको पूर्णता मिले, तो आप आज का यह एपिसोड बिना स्किप किए पूरा देखिए और मेरा पूर्ण विश्वास है आपको तुरंत प्रभाव से इन उपायों से, इन नियमों से रिजल्ट मिलेगा।
आज के एपिसोड को शुरू करें उससे पहले जो भी दर्शक पहली बार Pandit nitin shastri चैनल को देख रहे हैं, अभी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का निशान जरूर दबा लें, क्योंकि धर्म कर्म व्रत तीज त्योहार से जुड़ी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिलती रहती है। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Instagram अकाउंट का लिंक भी दिया गया है। Instagram पर भी जाकर आप हमें फॉलो करें, वहां पर भी हम आपके लिए ढेर सारी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के आते रहते हैं। आज के एपिसोड को शुरू करने से पहले सभी भक्त हाथ जोड़ करके माता रानी को नमस्कार करते हैं। ओम या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जयकारा शेरों वाली का, बोल सांचे दरबार की जय। तो मेरे प्यारे साथियों, मैं Pandit nitin shastri हाजिर हूं आप सभी भक्तों के सम्मुख आज का बेहद महत्वपूर्ण विषय लेकर के। साथियों, बड़ी मेहनत से आपके लिए हम एपिसोड लेकर के आते हैं। हमारी कोशिश रहती है आपके लिए हम ऐसी जानकारी लेकर के आए जो ज़्यादा से ज़्यादा आपके काम आए। तो आज का विषय है कि जाप करते समय भूल कर भी कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए। साथियों, सबसे पहले तो कुछ बेसिक जानकारी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। कई भक्तों के हमारे पास प्रश्न आते हैं कि शास्त्री जी, अगर हम किसी मंत्र का जाप करना चाहते हैं तो क्या उसके लिए माला जरूरी है? देखिए, मंत्र का जाप अगर आप करना चाहते हैं तो ये नहीं है कि माला उसके लिए मैंडेटरी है, यानी कि आवश्यक है। माला की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है? माला की आवश्यकता हमें इसलिए पड़ती है कि जिस मंत्र का हम जाप कर रहे हैं हमें पता रहता है कि कितनी संख्या में हमने जाप कर लिया है। अगर आप बिना संख्या के जाप करना चाहते हैं तो बिना माला के भी आप कर सकते हैं, लेकिन माला का जाप में प्रयोग करने से एक तो हमारे जो कार्य है वो जल्दी सिद्ध होते हैं, दूसरा जैसे हम रुद्राक्ष की माला प्रयोग करते हैं तो भगवान रुद्राक्ष को शंकर जी का अंश कहा गया है। साथ ही साथ जाप के दौरान शंकर जी की कृपा भी हमें प्राप्त होती है। इसके अलावा माला जाप करते समय माला के प्रयोग से हमारा ध्यान भी एकाग्रचित रहता है। तो ये कुछ लाभ हमें मिलते हैं माला के द्वारा जाप करने से।
अब आते हैं आज के विषय पर कि माला का जाप करते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या गलतियां हमें बचना चाहिए। साथियों, सबसे पहला जो पॉइंट है कि माला जपते समय या मंत्र जाप करते समय आप कोई भी ध्यान भटकाने वाली चीज़, चाहे फिर वह मोबाइल हो या रेडियो, टीवी, म्यूज़िक का कोई सिस्टम, कोई भी ऐसी चीज़ हमारे पास नहीं होनी चाहिए जो हमारा ध्यान भटका सकती है, क्योंकि जाप करते समय एकाग्रचित जितना ज़्यादा आपका ध्यान एक स्थान पर फोकस रहेगा उतना अच्छी तरह से आप जाप कर पाओगे। अगर जाप करते समय बार-बार आपका ध्यान भटक रहा है तो आपको किए जाने वाले जाप का कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए जो मोबाइल इत्यादि है जाप के दौरान इन्हें या तो साइलेंट रखें या ऐसी वस्तुएं अपने पास रखने से बचें। बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। तो जाप एक निश्चित स्थान पर बैठ करके करना चाहिए। जी हाँ, आपने जहां पर बैठ करके संकल्प किया है तो कोशिश करें कि अपना स्थान ना बदलें। ये जाप के बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आप विशेष रूप से कोई सिद्धि कर रहे हैं तो उसके लिए तो और भी ज़्यादा यह जरूरी हो जाता है कि जो जापक है वह अपना स्थान निश्चित रखे। इसके साथ-साथ जो आपका आसन है वह भी नहीं बदलना चाहिए। जिस आसन पर बैठ करके कर रहे हैं आपने उसी आसन का प्रयोग करना है और जिस स्थान पर बैठ करके कर रहे हैं आपने उसी स्थान को निश्चित करना है, उसी पर वहीं पर बैठकर जाप करना है। साथियों, ऐसा करने से एक तो हमारा जो मन है वो भी शांत रहता है, हमारे जाप में सार्थकता आती है और जो भी जाप हम कर रहे हैं उसका फल आपको शीघ्र से शीघ्र मिलता है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। माला जाप करते समय, मंत्र जाप करते समय अपने मन में किसी के प्रति आप ख्याल ना लेकर के आए। जी हाँ, अच्छा बुरा कोई भी हो, आपने कोशिश करनी है कि जप करते समय अपने मन को आप फोकस रखें राम नाम में, या जो मंत्र आप जाप कर रहे हैं उसी पर अपना सारा ध्यान केंद्रित रखें। जैसे अगर आप गायत्री जाप कर रहे हैं, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, तो कोशिश करें कि गायत्री पर ही अपना ध्यान फोकस रखें।
अगर आप माला जाप करते समय इधर उधर की बातों में आपका ज़्यादा ध्यान है या माला हाथ में है लेकिन मन में इधर उधर के ख्याल चल रहे हैं, तो ऐसा जाप करने का भी आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। इस शुरू में आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है अपना ध्यान को केंद्रित करने में, लेकिन करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान। अगर आप कोशिश करेंगे, प्रयत्न करेंगे तो आप अपने ध्यान को केंद्रित करना बहुत जल्दी सीख जाएंगे, आप बहुत जल्दी फोकस्ड होना सीख जाएंगे। तो साथियों, ये बड़े ही महत्वपूर्ण पॉइंट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आप मंत्र जाप करते हैं या विशेष रूप से किसी सिद्धि के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। इसके अलावा बढ़ते हैं आगे। जाप करते समय आप कोशिश करें कि माला और गोमुखी का प्रयोग करें। जी हाँ, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया है कि माला के द्वारा जब हम जाप करते हैं, एक तो हमें संख्या का पता चलता रहता है कि हमारा कितना जाप हुआ है, और माला को आप गोमुखी में प्रयोग करें ताकि प्रत्यक्ष रूप में कोई माला को ना देखे। साथियों, अगर आप गोमुखी में माला प्रयोग करते हैं और उसके बाद आप जाप करते हैं तो आप खुद महसूस करेंगे कि आप जो भी जाप कर रहे हैं, जो भी अनुष्ठान आप कर रहे हैं, जो भी सिद्धि के लिए आप मंत्र जाप कर रहे हैं, आपको उसका रिजल्ट बहुत जल्दी मिल रहा है। इसके अलावा बढ़ते हैं आगे कि जाप करते समय अगर आप विशेष रूप से कोई सिद्धि कर रहे हैं, जहां पर और भी ज्यादा जरूरी हो जाता है कि आप अपने भोजन को सात्विक में लें। प्याज, लहसुन भूल कर भी इसका प्रयोग आपने अपने भोजन में नहीं करना है जब तक आप मंत्र जाप करते हैं। साथियों, प्याज और लहसुन को हमारे ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार तामसिक वस्तु कहा गया है और इनका प्रयोग करने से जो हमारा मन है वो तामसिक प्रवृत्तियों की तरफ जाने लगता है। और जाप करते समय जितना ज़्यादा हमारा मन पवित्र होगा, जितना ज़्यादा हमारा मन शांत होगा, उतना ही जल्दी, उतना ही अधिक हमें जाप का फल मिलेगा। इसके साथ साथ मंत्र जाप करते समय आप ब्रह्मचर्य व्रत का पालन जरूर करें। अगर आप मंत्र जाप के दौरान ब्रह्मचर्य व्रत का पालन नहीं करते तो, तो भी आपको मंत्र जाप करने का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होगा।
इसके अलावा जब भी आप मंत्र जाप करते हैं या विशेष कोई सिद्धि करते हैं तो अपने हाथ से आप कोई भी किसी के प्रति आप बुरा ना करें। कोई कीट कीटाणु, कोई जीव हो, उसके लिए भी आप अपने मन में पूर्ण दया रखें, क्योंकि जाप करते समय जितना ज़्यादा हम हमारे मन में दया होगी, जितनी ज़्यादा हमारे मन में सहनशीलता होगी, उतना ही जल्द जो भी हम जप पूजा पाठ कर रहे हैं उसका रिजल्ट हमें देखने को प्राप्त होगा। साथियों, मंत्र जाप करते समय परमात्मा में जितना ज़्यादा आपका भाव होगा, जितना सत्य मन से, जितना पूर्ण श्रद्धा से आप जाप करेंगे, उतना ही जल्द भगवान आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे और जो भी जाप आप कर रहे हैं उसका पूर्ण फल आपको प्राप्त होगा। साथियों, आशा करता हूँ आज की यह जानकारी आपको बेहद पसंद आई है। अगर फिर भी आपका आज के एपिसोड से जुड़ा हुआ कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना वह प्रश्न हमसे पूछ सकते हैं। अगर एपिसोड पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर देंगे, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, हमें भी पता चले कि आपको एपिसोड अच्छा लगा है। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे अगले नए एपिसोड में किसी और नए इंटरेस्टिंग विषय के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं Pandit nitin shastri आप सभी भक्तों से आज्ञा लेता हूं। आप इसी तरह से हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और माता रानी की कृपा आपके ऊपर बनी रहे। जय माता की।